नमस्कार दोस्तों, मैं Ron और आप देख रहे हैं टेक्निकल Ron यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप iPhone के अंदर कंटैक्ट नंबर को जो है कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपके जो कंटैक्ट नंबर जो है सारे वो जो है आपकी जीमेल आईडी पर हैं या फिर आपके SIM Card में, जो आपने SIM Card वहाँ पर लगाया आपने iPhone के अंदर, उसके अंदर जो है आपके सारे कंटैक्ट नंबर हैं, लेकिन आपको जो है कंटैक्ट के अंदर आपके सारे कंटैक्ट नंबर शो नहीं हो रहे हैं। तो आप वहाँ पर जो है शो कैसे करा सकते हैं, कैसे जो है आप इंपोर्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर, आज ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। आप ये कंटैक्ट चाहे जीमेल आईडी पर हो या फिर याहू आईडी पर हो या फिर सिम पर हो, कहीं पर भी हो, आप जो है आसानी से इंपोर्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर और आपको कंटैक्ट के अंदर सारे दिखेंगे। यहाँ पर ज़्यादातर लोग जो है जो नए यूज़र होते हैं iPhone के, उनको जो है ये नहीं मालूम होता है कि कैसे जो है यहाँ पर कंटैक्ट नंबर जो है सारे शो होंगे। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। आइए फटाफट इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ contacts के अंदर जा करके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर contacts के अंदर जो है नो contacts दिखा रहा है, यहाँ पर जो है कोई कंटैक्ट शो नहीं हो रहा है। बट यहाँ पर मेरे SIM Card के अंदर भी जो है कंटैक्ट नंबर हैं और यहाँ पर जो मेरी ईमेल आईडी साइन अप है उसके अंदर भी जो है कंटैक्ट नंबर काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन यहाँ पर जो है शो नहीं हो रहा है। तो चलिए अब जानते हैं कि यहाँ पर जो है हम शो कैसे करा पाएंगे, यहाँ पर जो है कंटैक्ट नंबर को हम कैसे लाएंगे, आपके SIM Card के अंदर हैं या फिर ईमेल आईडी के अंदर है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको जाना है सेटिंग के अंदर, देन यहाँ पर जो है आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन दिखेगा contacts का, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है लिखा हुआ है डिफ़ॉल्ट अकाउंट्स, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपके जितने भी यानी कि जीमेल आईडी साइन अप होंगे या फिर याहू अकाउंट साइन अप होगा, वो सारा जो है यहाँ पर शो हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है मैंने याहू आईडी साइन अप करके रखी हुई है और यहाँ पर जो है ऑन माई iPhone भी दिखा रहा है। अगर आप ऑन माई iPhone पर क्लिक करके रखेंगे तो iPhone के अंदर जितने भी कंटैक्ट नंबर सेव होंगे वो सारे जो है वहाँ पर आपको शो होंगे। उसके अलावा अगर आप जो है अपनी ईमेल आईडी यानी कि याहू, जैसा कि मैंने यहाँ पर याहू को साइन अप करके रखा है, तो याहू पर मैं क्लिक करके रखूँगा तो याहू के अंदर जितने भी मेरे कंटैक्ट नंबर सेव हैं वो सारे जो है वहाँ पर contacts लिस्ट के अंदर शो होंगे। इसी तरीके से अगर आपने यहाँ पर जो जीमेल आईडी साइन अप करके रखी होगी तो यहाँ पर जो है आपको जीमेल आईडी शो होगी, उस जीमेल आईडी पर आपको क्लिक करना है, देन आपके सारे कंटैक्ट नंबर जो है वहाँ पर आपको कंटैक्ट लिस्ट के अंदर शो होने लगेंगे। कुछ लोग बोलते हैं कि ये करने के बावजूद भी वहाँ पर जो है शो नहीं होते हैं, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आपको जो है इंटरनेट कनेक्ट करके रखना है, तभी जो है वहाँ पर शो होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है सिंक करेगा, आपके जितने भी कंटैक्ट नंबर होंगे वो सारे सिंक होंगे, उसके बाद जो वहाँ पर शो होते हैं, इसलिए इंटरनेट ज़रूर चालू करके रखना। तो ये हो गया हमारा ईमेल आईडी से कंटैक्ट को इंपोर्ट करने का वहाँ पर। उसके अलावा यहाँ पर जो है अगर आप SIM Card से इंपोर्ट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा import मैं यहाँ पर जो है फोकस कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा import sim contacts. तो इस पर जब क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी मतलब सिम contacts होंगे वो सारे जो है आप इंपोर्ट कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन दिख जाएगा कि आप मतलब अपनी ईमेल आईडी में इंपोर्ट करना चाहते हैं या फिर आप जो है अपने फ़ोन पर इंपोर्ट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है फ़ोन पर इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इंपोर्टिंग सिम contacts लिख करके आ रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो फाइनली यहाँ से जो है हमारे contacts नंबर जितने भी थे वो जो है सारे इंपोर्ट हो चुके हैं हमारे iPhone के अंदर। अब आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर एक बात और ध्यान रखनी है। यहाँ पर जो है आपको डिफ़ॉल्ट अकाउंट के अंदर जो है आपको अब जो है ऑन माई फ़ोन सेलेक्ट करके रखना है, क्योंकि अगर आप जो है सिम से इंपोर्ट करेंगे iPhone के अंदर तो यहाँ पर जब आप इस पर टिक करेंगे तभी आपको वहाँ पर जो है कंटैक्ट नंबर शो होंगे। लेकिन अगर आपकी जीमेल आईडी पर है, ईमेल आईडी पर है तो आपको उसी पर सेलेक्ट करके रखना है, वो सारे वहाँ पर ऑटोमेटिक वहाँ पर शो हो जाएंगे। बस आपको इंटरनेट चालू करके रखना है। तो यहाँ पर जो है इन दोनों तरीके से जो है आप कंटैक्ट को वहाँ पर शो करा सकते हैं। तो अब देखते हैं कि हमारे कंटैक्ट नंबर जो है जो मैंने SIM Card से इंपोर्ट किए वो यहाँ पर आए या फिर नहीं। तो चलेंगे contacts के अंदर। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर जो है मेरे सारे contacts जो है वापस आ चुके हैं। मैंने जो है यहाँ पर iPhone के अंदर जो है इंपोर्ट कर लिए हैं। तो कुछ इस तरीके से जो है आप यहाँ पर कंटैक्ट नंबर को ला सकते हैं, इंपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए लेटेस्ट वीडियोज़ देखने के लिए। नमस्कार, मैं मिलता हूँ न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में।